आज मैं आपको ट्रेन के बारे में बताने जा रहा हूँ। कई लोग सोच रहे होंगे कि मैं किसी अन्य ट्रेन दुर्घटना के बारे में बात करूँगा, जैसे कि ओडिशा आदि में हुई। ये किसी रेल दुर्घटना के बारे में नहीं है, लेकिन ट्रेन के अंदर एक ऐसी घटना हुई जिससे एक शख्स की मौत हो गई। क्या यह आतंकवादी हमला था या हत्या या कोई लड़ाई? नहीं, एक छोटी सी दुर्घटना जानलेवा हो गई। इस खबर को देखने के बाद आप अगली बार ज़्यादा सतर्क रहेंगे। अधिकांश यात्री मध्य बर्थ बुक करने से नफरत करते हैं और आमतौर पर ऊपरी और निचली बर्थ पसंद करते हैं। आसानी से वॉशरूम आने जाने के लिए लोअर बर्थ को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। अगर आप निचली बर्थ पर है तो आपको मध्य बर्थ पर बैठे यात्री से सतर्क रहना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ क्यों। बासठ वर्षीय व्यक्ति Maradikkal Ali Khan मरनचेरी Kerala से है और 15 जून को एर्नाकुलम से New Delhi की यात्रा Ernakulam Hazrat Nizamuddin Millennium Superfast Express से कर रहे थे। वो एक LIC agent थे और उन्होंने ट्रेन के थर्ड एसी sleeper coach में निचली बर्थ बुक की थी और आराम से लेट कर जा रहे थे, जब अचानक बीच वाली बर्थ यात्री सहित उनके ऊपर गिर गई और Khan को लकवा मार गया। ऐसा इसलिए क्योंकि बीच वाली बर्थ यात्री के साथ उन पर गिरी थी और टक्कर से Khan की गर्दन की तीन हड्डियाँ टूट गई थी। इसके कारण वह लकवाग्रस्त हो गए। मध्य बर्थ पर बैठे व्यक्ति को कोई चोट नहीं आई, जबकि Khan की हालत गंभीर थी। सहयात्रियों ने ट्रेन के TC को इसकी जानकारी दी और ट्रेन को Ramagundam Station पर रोकने की कोशिश की, जहाँ उसके रूट के अनुसार वो ट्रेन नहीं रुकती, लेकिन उन्होंने ट्रेन रुकवा दी, ambulance की व्यवस्था की और उन्हें नज़दीकी अस्पताल ले गए। हालाँकि उनकी गंभीर हालत को देखते हुए Khan को हैदराबाद के KIMS अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया, जहाँ विशेषज्ञ डॉक्टरों ने उनकी गर्दन की हड्डियों को बहाल करने के लिए आपातकालीन सर्जरी की। 24 जून 2024 को Khan ने दम तोड़ दिया। उनके दोस्त और परिवार उनके शव को उनके गृहनगर मारनचेरी Kerala वापस ले गए और 26 जून को उन्हें दफनाया गया। Khan के परिवार में उनकी पत्नी और एक बेटी है।
विनाशकारी घटना थी। ये खबर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और लोगों ने भारतीय ट्रेनों में सुरक्षा तंत्र पर सवाल उठाए। बाद में आईआरसीटीसी ने अपने बयान में स्पष्ट किया कि उन्होंने आखिरी स्टेशन पर बर्थ का निरीक्षण किया था और कोई गड़बड़ी या खराबी नहीं पाई। उनका दावा है कि बीच वाली बर्थ इसलिए गिरी क्योंकि उस पर बैठे यात्री ने उसकी चेन ठीक से लॉक नहीं की थी। यह विनाशकारी है और मध्य बर्थ गिर गई, जिसके परिणाम स्वरूप नीचे वाले व्यक्ति की दुखद मृत्यु हो गई। एक छोटी सी गलती से जानलेवा हादसा हो गया। अभी तक Khan के परिवार द्वारा कोई मामला दर्ज कराने की खबर नहीं आई है। इस खबर के साथ मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि निचली बर्थ बुक करते समय या किसी अन्य व्यक्ति के साथ सीट बदलते समय आपकी सुरक्षा के लिए हमेशा सुनिश्चित करें कि जंजीरें ठीक से बंधी हो। एक छोटी सी गलती गंभीर चोटों और यहाँ तक कि मौत का कारण बन सकती है, इसलिए सावधान रहें और इस खबर को शेयर करना ना भूलें।